दिवाली आने वाली है और दिवाली पर हर कोई अपना घर अच्छे से साफ़ करता है। हम अपने घर की एक एक चीज़ अच्छे से साफ़ करते हैं और जब बात आती है हमारी पूजा में यूज़ होने वाले बर्तनों की, तो हम चाहते हैं कि वो भी एकदम नए जैसे दिखें, वो भी एकदम से चमकने लगें। लेकिन घर के इतने काम होते हैं कि घंटों उनको रगड़ने का टाइम तो आजकल किसी पर नहीं होता। तब हम सोचते हैं कि कोई हमें ऐसी ट्रिक मिल जाए जिससे हमारे पीतल और तांबे के बर्तन एकदम नए जैसे चमकने लगे। तो आज मैं लेकर आई हूँ आपके लिए एक ऐसी ट्रिक जिससे कि आप इन बर्तनों को बहुत कम टाइम में एकदम नए जैसा बना सकते हैं। तो चलिए जल्दी से हम इस वीडियो को शुरू करते हैं। हेलो एवरीवन, मैं हूं शिवानी और आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है Shivansh Kitchen में। मैंने यहाँ पर दो तरह के बर्तन लिए हैं, एक यहाँ पर तांबे का है और यहाँ पर एक मैंने पीतल वाला दिया लिया है और ये दोनों ही बर्तन काफ़ी गंदे हो चुके हैं। इनमें जो चमक थी वो पूरी तरीके से गायब हो चुकी है। तो अब इन्हें हम साफ़ करेंगे। उसके लिए पहले एक कटोरी लेंगे और उसमें मैं डाल रही हूँ दो चम्मच के करीब नमक। जो भी नमक आप अपने खाने में यूज़ करते हैं उसे आप यहाँ पर ले सकते हैं। इसके बाद मैं यहाँ पर ले रही हूँ सिट्रिक एसिड। इसे नींबू का फूल भी बोलते हैं। ये मार्केट में बहुत आसानी से मिल जाता है। इसे भी मैं यहाँ पर दो चम्मच ले रही हूँ, यानी जितना हम नमक लेंगे उतना ही इसे लेंगे। अब यहाँ पर हम थोड़ा सा पानी डालेंगे जिससे कि ये एक पेस्ट जैसा बन जाए। आप चाहो तो इसे थोड़ा सा गाढ़ा पेस्ट जैसा बना सकते हो, लेकिन मैंने यहाँ पर इसे थोड़ा सा लिक्विड ही रखा है। बस इन सबको हल्का सा हम मिला देंगे। अब पहले मैंने यहाँ पर तांबे वाला बर्तन लिया है और जो हमने लिक्विड तैयार किया है उसे लिया है। यहाँ पर मैं एक ब्रश की सहायता से इसे साफ़ करके दिखाऊंगी। इस लिक्विड को मैं ब्रश की सहायता से बहुत हल्के हाथों से इसके ऊपर लगाती जा रही हूँ और जैसे ही ये लगाना शुरू हुआ है आप देख सकते हैं कि ये साफ़ होता जा रहा है। आप चाहो तो डायरेक्ट ब्रश की जगह स्क्रबर लेकर इसे साफ़ कर सकते हैं। मैंने यहाँ पर ब्रश से साफ़ करके इसलिए दिखाया है जिससे कि आपको पता चले कि इतने हल्के हाथों से ब्रश से हम इस पर लिक्विड को लगा रहे हैं और ये लगाते ही आसानी से उसे साफ़ करता जा रहा है। हमें इसे बिल्कुल भी घिसना नहीं पड़ेगा। जैसे ही आप इस लिक्विड को इस पर लगाना शुरू करेंगे ये एकदम से क्लीन होना शुरू हो जाएगा। ये एक ऐसा जादुई तरीका है जिससे कि आप अपने तांबे और पीतल के बर्तनों को चुटकियों में साफ़ कर सकते हैं। इन बर्तनों को साफ़ करने में आपको मज़ा भी आने वाला है क्योंकि इसमें बिल्कुल भी मेहनत नहीं है। जैसे ही आप इस लिक्विड को इस बर्तनों पर लगाना शुरू करेंगे ये बर्तन एकदम से साफ़ होने लगेंगे। मैंने इस लिक्विड को पूरे बर्तन पर अच्छे से लगा दिया है और बर्तन पूरे तरीके से साफ़ हो चुका है। अब इसके बाद मैं एक स्क्रबर लूँगी और हल्के हाथों से ही बर्तन के सब तरफ एक बार साफ़ कर लूँगी, क्योंकि मैं इसे साबुन से साफ़ नहीं करने वाली हूँ, इसलिए लास्ट में एक बार स्क्रबर लगा देंगे जिससे कि इसमें जो पानी की बूंदें या कहीं भी कुछ हल्का सा रह गया होगा तो वो एकदम से निकल जाएगा। इसीलिए मैंने स्टार्टिंग में बोला था कि आप डायरेक्ट स्क्रबर का यूज़ करें ताकि आपका ये काम चुटकियों में हो जाए। मुझे ये वीडियो में दिखाना था कि हमें इसको रगड़ने की बिल्कुल भी आवश्यकता नहीं है, इसलिए मैंने ब्रश का यूज़ किया है, लेकिन आप डायरेक्ट इसे स्क्रबर से साफ़ कर सकते हैं। अब ये साफ़ हो चुका है तो इसे मैं पानी से अच्छे से धो लेती हूँ, उसके बाद मैं आपको दिखाऊंगी। और ये देखिए मैंने इसे पानी से धो लिया है। मैंने इसमें बिल्कुल भी साबुन का यूज़ नहीं किया है, सिर्फ पानी से ही इसे साफ़ किया है। और ये कितने अच्छे से साफ़ हो चुका है। अभी के लिए इसे साइड में रखेंगे और जो पीतल वाला दिया था अब हम उस पर भी इस लिक्विड को लगाना शुरू करेंगे। और इस बर्तन पे भी मैं इस ब्रश की सहायता से ही इस लिक्विड को लगा रही हूँ, जिससे कि आपको आसानी से समझ में आ सके कि हमारे तांबे और पीतल के बर्तनों को ये बहुत आसानी से साफ़ कर सकता है। हमारे दोनों तरह के ही बर्तन इस ट्रिक की वजह से एकदम साफ़ होने वाले हैं। अब इस पूरे दिए पर मैं इस लिक्विड को लगा लेती हूँ, जिससे कि इसकी सारी गंदगी बाहर निकल जाए। हमारा जो ये अखंड दिया होता है इसे हम साबुन से जितना चाहें उतना रगड़ लें, पर ये पहले जैसा तो बिल्कुल नहीं हो पाता है। लेकिन जब इस तरीके से आप इस दिए को साफ़ करेंगे तो ये बहुत कम टाइम में एकदम चमकने लगेगा, पूरी तरीके से साफ़ हो जाएगा। ज़्यादातर जो इस दिए में अंदर वाली जगह होती है वो बहुत काली पड़ जाती है और उसे साफ़ करना बहुत मुश्किल होता है, लेकिन इस ट्रिक से वो भी बहुत आसानी से साफ़ हो जाएगा। अब इस ट्रिक को देखने के बाद आपके घर में जितने भी पीतल के बर्तन हो, तांबे के बर्तन हो, आप एक साथ ही उन्हें साफ़ कर सकते हैं और हर त्योहारों पर उन्हें नए जैसा बना सकते हैं। अब पूरे दिए पर मैंने लिक्विड को अच्छे से लगा दिया है, दिया पूरी तरीके से साफ़ हो चुका है। एक बार स्क्रबर से भी मैं इसे साफ़ कर लेती हूँ जिससे कि एकदम से चमक जाए। और इन दोनों ही बर्तनों पर मैंने लिक्विड के अलावा साबुन का यूज़ बिल्कुल भी नहीं किया है। अब ये दिया भी पूरी तरीके से साफ़ हो चुका है, तो अब मैं इसे भी पानी से धोकर लाती हूँ, फिर मैं आपको दिखाऊंगी। और ये देखिए, ये दिया हमने पानी से साफ़ कर लिया है, ये कितना अच्छे से चमक रहा है। अब इन दोनों बर्तनों को एक बार हम कपड़े से अच्छे से पोंछ लेंगे। और यहाँ पर देखिए दोनों ही बर्तन अच्छे से साफ़ हो चुके हैं, कितने अच्छे से चमक रहे हैं। पहले ये बर्तन कैसे थे और अभी ये कैसे लग रहे हैं, लग रहा है ना एकदम नया जैसा, जैसे कि हम इसे अभी लेकर आए हैं। इन बर्तनों को साफ़ करने के लिए एक बार आप इस ट्रिक को ज़रूर अपनाएं, आपको ये बहुत पसंद आएगी। आपको मेरी ये ट्रिक कैसी लगी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं। इसी के साथ अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आए तो मेरी वीडियो को लाइक और शेयर करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.